प्रिय विद्यार्थियों, ये कक्षा छठी का गणित है, अध्याय चार, आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएँ। उसकी प्रश्नावली है चार दशमलव तीन। उसका पहला सवाल है, नीचे दी आकृति में कोणों के नाम लिखी है। तो यहाँ पर आकृति दी है ए बी सी डी, अंदर कोणों के नाम लिख दिए मैंने एक दो तीन चार। तो कोणों का नाम क्या है? या तो इसको कोण ए बोल सकते हैं या कोण बोलेंगे डी ए बी, तो कोण ए अथवा कोण डी ए बी। दूसरा कोण हो जाएगा कोण बी, और इसको कोण बी भी बोल सकते हैं और ए बी और सी भी बोल सकते हैं। तीसरा कोण है कोण सी या बी सी डी। चौथा कोण है कोण डी या सी डी ए। दूसरा सवाल है, संलग्न आकृति में वे बिंदु लिखिए जो, देखो ये आकृति दी है, वे बिंदु लिखिए जो, पहला है कोण डी ओ ई के अभ्यंतर में स्थित है, तो कोण डी ओ ई के अभ्यंतर में, अभ्यंतर मतलब अंदर वाले भाग में, तो ये बिंदु ए स्थित है। बी है कोण ई ओ एफ, ई ओ एफ के बहिर्भाग में स्थित है, तो देखो ई ओ एफ के बहिर्भाग में कौन कौन से स्थित है? सी बी स्थित है, ए बी है और डी बी है, तो ए सी डी लिख दिए। सी है कोण ई ओ एफ पर स्थित है, कोण ई ओ एफ, ई ओ एफ पर स्थित है, इस कोण पर स्थित है। कौन कौन से बिंदु देखो, ई बिंदु स्थित है, बी है, ओ है और एफ है। सवाल नंबर तीन, दो कोणों की रफ आकृतियां खींचिए जिससे क्या करना है, पहला है उनमें से एक बिंदु उभयनिष्ठ हो। तो दो कोणों की रफ आकृतियां कौन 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 से हैं, ए ओ बी और दूसरा कोण है सी ओ डी, और उसमें उभयनिष्ठ बिंदु कौन सा है, ओ बिंदु उभयनिष्ठ है। बी है उनमें दो बिंदु उभयनिष्ठ हो, तो सभी में दो कोण का करना है, दो बिंदु उभयनिष्ठ हैं, तो यहाँ कोण बनाया आपने सी ओ डी और दूसरा कोण बनाया है बी ओ सी, ये दो कोण बनाया है और उसमें दो बिंदु उभयनिष्ठ कौन से हैं, एक तो है ओ और दूसरा है सी। तीसरा है दो कोणों की रफ आकृति खींचिए, ये वही सवाल है, उसका सी वाला भाग है, उनमें तीन बिंदु उभयनिष्ठ हो, तो कोण लिया अपना ना बी ओ सी और सी ओ डी, तीन बिंदु उभयनिष्ठ है सी ए और ओ। यहाँ पर क्या कर दिया, उनमें चार बिंदु उभयनिष्ठ हैं, तो ये कोण लिया बी ओ सी और सी ओ डी और इसमें चार बिंदु है सी ई ए और ओ, उनमें एक किरण उभयनिष्ठ हो, तो कोण है अपना पास बी ओ सी और सी ओ डी और रेखा जो है, किरण जो है वो ओ सी क्या है, दोनों में उभयनिष्ठ है। तो आपने देखा ये कक्षा छठी का गणित अध्याय चार आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएं की प्रश्नावली चार दशमलव तीन के सवाल। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।